बीएसएससी, बीपीएससी, शिक्षक अभ्यर्थी और इसी तरह के दारोगा परीक्षा हो या सिपाही परीक्षा हो या तमाम नियुक्ति के मामले में इनका कहीं न कहीं कभी क्वेश्चन वायरल होता है, कभी इनके प्रश्न पत्र में गलती होती है, नौ नौ क्वेश्चन गलती हो जाता है और ये तमाम गलती अनजाने में नहीं हो रही है। ये जानबूझकर एक गैंग है, रैकेट है, उसके माध्यम से कराया जाता है और इस तरह का माहौल खड़ा किया जाता है, क्योंकि जब भी नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू होने को विज्ञापन निकलता है, इनके माफिया दलाल लोग बाजार के अंदर तहसीलदारी में लग जाते हैं।
बीते 23 दिसंबर को BSSC CGL 3 की पेपर लीक हो गई, जिसके बाद विपक्ष में बैठी बीजेपी बिहार के महागठबंधन की सरकार पर हमलावर है। बिहार विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष vijay kumar sinha ने बिहार के भ्रष्ट अधिकारियों को लेकर साफ-साफ यह कह दिया है कि आने वाले दिनों में नीतीश कुमार को बिहार से उखाड़ फेंकेगी बिहार की जनता। युवाओं के भविष्य के साथ बिहार सरकार खिलवाड़ कर रही है, तो वहीं लगातार भ्रष्ट अधिकारी बैठे हैं तमाम विभागों में। कभी बीपीएससी की पेपर लीक हो जाती है तो कभी बीएसएससी की, शिक्षक अभ्यर्थियों को रोजगार नहीं दिया जा रहा है, तो वहीं मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का बिहार से जनाधार खत्म कर देंगे बीजेपी के तमाम नेता, तो वहीं बिहार के बीजेपी की तमाम जनता। तो वहीं क्या कुछ कह रहे हैं vijay sinha, जो कि बिहार विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष है, वो सुने आप लोग।
माननीय मुख्यमंत्री जी जिस तरह से प्रतिभा का हनन कर रहे हैं और युवाओं के भावनाओं से खिलवाड़ कर रहे हैं, ये दुखद और दुर्भाग्यपूर्ण है। बीएसएससी, बीपीएससी, शिक्षक अभ्यर्थी और इसी तरह के दारोगा परीक्षा हो या सिपाही परीक्षा हो या तमाम नियुक्ति के मामले में इनका कहीं न कहीं कभी क्वेश्चन वायरल होता है, कभी इनके प्रश्न पत्र में गलती होती है, नौ नौ क्वेश्चन गलती हो जाता है और ये तमाम गलती अनजाने में नहीं हो रही है। ये जानबूझकर एक गैंग है, रैकेट है, उसके माध्यम से कराया जाता है और इस तरह का माहौल खड़ा किया जाता है, क्योंकि जब भी नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू होने को विज्ञापन निकलता है, इनके माफिया दलाल लोग बाजार के अंदर तहसीलदारी में लग जाते हैं, सेटिंग गेटिंग में लग जाते हैं और फिर उसके हिसाब से ये सारे रणनीति बनते हैं। इसमें आयोग के बड़े-बड़े पदाधिकारी और कर्मचारी संलिप्त हैं। बार-बार ये खेल हो रहा है। आज यही आठ साल पहले इसी मामले में आईएएस तक के लोग जेल चले गए, लेकिन उस आयोग में बैठे हुए पदाधिकारी सात-सात साल, आठ-सात साल से जमे हुए हैं। सीबीआई से इसकी जांच नहीं कराई गई। खाना पूर्ति के लिए मुहरा बना करके लोगों को फंसाया जाता है, लेकिन असली जो गुनाहगार है उसको बचाया जाता है। ये खेल बंद करे, बिहार की प्रतिभा के साथ खिलवाड़ बंद करे। आई बीएसएससी में एक पेपर आपने लीक हुआ, हंगामा हुआ है, आपने कैंसिल किया। बच्चे कह रहे हैं कि दूसरा पेपर में भी वही तमाशा हुआ है। और जो लीक हो जाता है, जब हंगामा होता है, प्रेस मीडिया के लोग जब उसको लोक लेते हैं, चर्चा कराते हैं, तब आप डर से, लोक लज्जा के भय से आप इसको रद्द करते हैं। आपका तंत्र कमजोर है, पूरी तरह से फेल है। ये खेल लंबे समय से हो रहा है। जो मेरिट वाले लड़के हैं, जिनकी प्रतिभा है, वो आउट हो रहे हैं और दलाल बिचौलिया के माध्यम से जो पैसा का सेटिंग कर रहा है वो स्थान प्राप्त कर रहा है। पहले के भी तमाम विज्ञापन से बहुत सारे अभियंत्रणा वाले हों या शिक्षक अभ्यर्थी हों या बहुत सारे, आप उसमें टार मटोर कर करके पुराने नियुक्ति के विज्ञापन को रद्द कर करके या उसको रोक करके उसमें if but लगा करके नए ढंग से परोसना चाहते हैं ताकि अपना सेटिंग, अपना व्यवस्था बना सकें। ये दुखद और दुर्भाग्यपूर्ण है। बिहार के अंदर बच्चों के मन के अंदर एक भय का वातावरण बना दिया गया और जब बच्चे के मन के अंदर आक्रोश उत्पन्न होगा तो ये भ्रष्ट सरकार एक दिन भी नहीं रह पाएगी बिहार के अंदर। यही बिहार की धरती है। जब तानाशाह के विरुद्ध आंदोलन शुरू किया तो पूरे देश से सत्ता की विदाई हो गई और आप सत्ता प्राप्ति के सपना मुख्यमंत्री जी देख रहे हैं।
देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी खुला चेतावनी दिया था लाल किले से कि भ्रष्टाचार मुक्त भारत होगा, लेकिन दुर्भाग्य है कि भ्रष्टाचार मुक्त बिहार बनाने के लिए आपको भारतीय जनता पार्टी ने बैठाया था। बिहार की जनता ने जनादेश भी दिया था कि भ्रष्टाचार मुक्त, अपराध मुक्त बिहार बनाइए। जनादेश का अपमान करके आपने भ्रष्टाचारियों और अपराधियों के गोद में जाकर बैठ गए और वो भ्रष्टाचारी अपराधी की गोद में बैठने के बाद बहुत सारा खेल शुरू हो गया है। जो बीमारी बहुत हद तक रोकने में सफल हम लोग हुए थे, फिर से वो बीमारी बढ़ गई है। भ्रष्टाचारियों का मनोबल बढ़ गया है और भ्रष्टाचार तंत्र पर हावी हो गया है। आप लाचार और बेबस थके हारे दिख रहे हैं। आप सीबीआई से जांच कराइए और संवैधानिक संस्था पर आपको विश्वास नहीं है तो हाई कोर्ट के सिटिंग जज से जांच करा लीजिए। लेकिन तंत्र में जो कमजोर करी है, जो भ्रष्टाचार का जननी बना बैठा है, आप उसको पकड़िए। दो चार कर्मचारी को नीचे स्तर का कार्रवाई करके खाना पूर्ति बंद करिए। जब आपकी नीयत साफ है, जब आप कह रहे हैं कि हम भ्रष्टाचार पर जीरो टॉलरेंस अपनाते हैं, तो क्यों नहीं बीमारी का सही इलाज कराना चाहते हैं? क्यों नहीं इसकी जांच सीबीआई के हवाले करते हैं या उच्च संस्था से कराना चाहते हैं? क्यों खाना पूर्ति कर रहे हैं? कई बार ये घटना घटित हुआ, बीपीएससी का भी मामला निकला था, कई तरह के बहाली नियुक्ति में इस तरह का पेपर लीक हुआ। क्या रिजल्ट निकला आज तक? क्यों लोगों के सामने आप नहीं लाना चाहते हैं? क्यों छुपाना चाहते हैं? बड़ा शर्म की स्थिति बन गई है। सरकार के लोग मौन हैं। शिक्षा मंत्री वो अलग ही एक नए व्यवस्था में लगे हुए हैं, एक वातावरण बनाने में लगे हैं। जिम्मेवारी से कोई जवाब देने के लिए तैयार नहीं है। ये सरकार पूरी तरह से फेल है, इनका तंत्र फेल है, ये भ्रष्टाचारियों को बचाने में लगा है। और जब तक ये सरकार ये मानसिकता रखेगी, इनसे उम्मीद नहीं किया जा सकता है। परीक्षा को रद्द करे, दोषी को पकड़े और नए ढंग से, नए पारदर्शिता के साथ पुराने भ्रष्ट पदाधिकारियों को हटाकर नए अच्छे लोगों की जमात के देखरेख में परीक्षा कराएं।
तो आपने सुन लिया क्या कुछ कहते vijay sinha, जिस तरीके से बीएसएससी की जो परीक्षा को लेकर पेपर लीक हुई है उसको लेकर उनका साफ कहना है कि तमाम जो परीक्षा हुई है सबको रद्द करना चाहिए और नए सिरे से जो परीक्षा है वो लेनी चाहिए। वहीं जिस तरीके से जो अधिकारी बैठे अंदर उनको हटाकर नए अधिकारियों की बहाली करनी चाहिए और वहीं तमाम नए अधिकारी तमाम अभ्यर्थियों की परीक्षा लेंगे। तो देखा जाए तो भ्रष्ट अधिकारी जो हैं बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के सरकार में बैठे हुए हैं, भ्रष्टाचार चरम पर है और सरकार कुछ नहीं कर रही है। तो वहीं क्या कुछ कहते vijay sinha, आपने सुना है युवाओं के भविष्य के साथ बिहार सरकार खिलवाड़ कर रही है, तो वहीं खूब तंज कसा है vijay sinha ने। और भी तमाम खबरों के लिए NBC24 के साथ बने रहे। बहुत बहुत धन्यवाद।